गर्भावस्ता के समय सही प्रकार से भोजन करना मा और उसकी होने वाले बच्चे के लिए बहुत जरूरी है गर्भ में बल रहे बच्चे का शरीर मा के द्वारा खाए गए भोजन से ही बनता है अगर मा गर्प के दौरान उचित भोजन खाती है तो उसका बच्चा स्वस्त रहता है और बच्चे को जन्ब देने में मा को कोई कठनाई नहीं होती जन्ब के बाद मा का स्वास्थी भी जल्दी ठीक हो जाता है बच्चे को दूद पिलाने वाली मा के लिए यह आवश्यक है कि वह सही भोजन करे क्योंकि बच्चे के लिए पौश्टिक तत्व मा के खाय हुए भोजन से ही दूद में आते हैं जब एक माँ बहुत कम खाती है या उसके भोजन में पोश्टिक तक कम होती है तो उसके गर्भ में पल रहा शिशु स्वस्थ नहीं हो सकता इसे कुपोशन कहते हैं और ये माँ और बच्चे दोनों के लिए ही हानिकारक है अगर माँ का पोशन ठीक नहीं होता है तो उसमें कम शक्ति होती है और वह जल्दी बीमार पर जाती है यूं तो गर्भ हवस्ता में मा का वजन पढ़ना सामान्य है किन्तो अगर मा का वजन बहुत अधिक बढ़ जाए तो ये मा तथा गर्भ में पल रहे बच्चे दोनों के लिए नुकसान दायक है अगर मा अधिक मात्रा में ज्यादा तेल में पका हुआ खाना बहुत मीठा खाना जैसे मिठाई, चीनी वाला शर्बत, ठंडा पे या फिर डिबे वाला जूस पीती है तो उसका वजन आवशक्ता से ज्यादा बढ़ सकता है जो उसके और उसके शिशु के लिए अच्छा गर्भावस्ता के दौरान अगर मा अधिक मोटी हो जाती है तो उसमें गंफीर स्वास्तिय समस्याएं जैसे डाइबीटीज और हाई बलड प्रेशर भी हो सकती है। बच्चा या तो समय से पहले जनम ले लेता है या फिर स्वास्तिय सम्भंधी जन जात समस्याओं के साथ जन लेता है जिससे मा के लिए उसकी देखबाल करना कठिन हो जाता है।